पर इतनी तेज धूप है, आप लोगों को भूप प्यास लग रही हैं होगी, आप लोग अंदर चलतर कुछ खा लीजे महिला की बात सुन, पहले एक बुज़र्ग ने उससे पूछा, क्या तुम्हारे पती घर पर है? वो तो इस वक्ताम कर गए हैं, तो हम आपके घर नहीं आ सकते हैं शाम को जब महिला के पती काम से घर लोटे, तो उसने पूरी बात अपने पती को बताई सारी बात सुनने के बाद, पती ने तीनों बुज़र्गों को शाम के खाने का निवंतरन देने को कहा पती के कहे अमसार, महिला एक बाद फिर उस पेर के पास मुझे, और उसने उन बुज़र्गों को खाने का निमंतरन दिया महिला की बात सुन, बीच में बैठी बुज़र्ग बोले शुकुरिया बेटी, पर हम तीनों एक साथ किसी के भी घर नहीं जाते पर ऐसा क्यों? देखो बेटी, ये जो मेरी बाई और बैठे है, इनका नाम तॉलत है और जो मेरी जाई और बैठे है, इनका नाम सफलता और मेरा नाम प्यार है जैसा कि मैंने तुम से कहा था, कि हम तीनों एक साथ किसी के घर नहीं जाते अब ये तुमपन निर्भर करता है कि हम तीनों में से तुम किसे अपने घर ले जाना चाहती होता बुजुर्ग की बात सुन निर्णा सोच में पड़ गई उसके लिए निर्णाय करपाना थुड़ा मुश्किल हो गया उसने सोचा क्यों ना अपने पती की मदद दी जाए वो भीतर गई और उसने अपने पती को सारी बात बताई पत्मी की बात सुनने के बाद पती बोले हम्म मुझे लगता है हमें दौलत को अपने घर ले आना चाहिए क्योंकि उसके आते ही में माला माल हो जाएंगे नहीं नहीं मुझे तो लगता है कि हमें सफलता को ले आना चाहिए क्योंकि उसके आते ही हम जिंदगी में वो सब हासिल कर पाएंगे जिसकी हमें इच्छा है तभी पास ही ले बैठी, इनकी दस साल की बेटी बोल पड़ी ममा ममा, पर मुझे लगता है कि हमें उस प्यार नाम वारे दादा जी को घर बुलाना चाहिए ताकि हमारा घर खुशियों से भर जाए बेटी की बात पती पत्ती को जच गई और उन्होंने आंगण में जाकर प्यार नाम के बुजर्ग से घर के अंदर आने का आग रह किया प्यार नाम वाले बुजर्ग आगे बढ़े पर ये क्या इनके पीछे पीछे दौलत और सफलता नाम के बुजर्ग भी घर की योड़ चल पड़ी ये देख मैला को आश्यर हुआ और उसने बुजर्ग से पूछा पर आपने तो कहा था कि आप में से सिर्फ एक ही घर के अंदर आ सकता है अब आप पीनो बेटी मैंने बिल्कुल सही कहा था अगर तुमने दौलत या सफलता में से किसी एक को चुना होता तो बाकी दो घर के बाहर ही रह जाते पर क्योंकि तुमने प्यार को चुना है सो जहां प्यार रहता है वहाँ दौलत और सफलता तो खुद बखुद चली आती है